कभी आपके दिल में ऐसा क्या लाए है कि जानवरों की ज़्यादा एहमियत हो गई है एक टाइम पे इनसानों से भी जादा इस सिचुएशन को थोड़ा सा क्लियर करता हूं सुपोज करो आपके सामने एक इनसान मर रहा है और एक जानवर मर रहा है तो सबसे पहले आप किसको बचाओगे काफी सारे सोचेंगे यार यह क्या बेतुका सा सवाल है नहीं है यह मूवी के अंदर दिखाया गया है मैं बात कर रहा हूं डो लिटल मूवी की जिसे डारेक्ट राइट स्क्रीन प्लेश एक इंसान स्टीफन गगन नहीं कि नाम की जो प्रनेंशेशन देख ल वैसे मूवी में आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी चीज है जो मेरे दिमाग में बार बार है यह देखो आप कोई भी मूवी आने वाले टाइम में जैसे अभी थोड़े टाइम पहले रिलीज हुई है कुछ एक मूवी उनमें अगर आप देखो उनके डिरेक्टर तो सा कर आप डिफरेंट डिफरेंट टाइप के काम एक साथ नहीं कर सकते हो तो आने वाले टाइम में मुश्किल होने वाली है यह मुझे देख के लग रहा है ऐसा मूवी के अंदर कास्ट है मारे प्यारे आइरन मैन भाया रोबर्ट डॉनी जोनियर और जो मूवी के अंदर है जो नोने किर दारने भाया है और डॉ-लिटल का एक जो एक पश्यू यानी जानवरों का जो एक डॉक्ट्र है वह उनका ने वाहए जो यह इस मूवीह के अंदर Dieses 對 बोल क्या मतलब कि उनकी वोईस जो है वो अब हरान हो जाओगे मैंने भी जब देखा था नहीं इनकी वोईस भी है जैसे कि टॉम होलेंट स्पाइडर मैं आइरन मैं भीया के छेले और जोन शीना सैलेना गॉंस एट सेक्टर एट सेक्टर एट सेक्टर और वाकी आप दीख ल चल जाता है एक टाइम आता है गलगाता है किव अकहल यसा कुछन कि धिकर गचाल देना दिमाग में से अब अगर मैं बत करूं मोवी में क्या अच्छा है यह हम पे कोई इमपेंट डालती है हम कुछ सिखाती है तो मेरे वियू से ऐसा कुछ है नहीं कि आपको कुछ इस मुवी से बहुत बड़ा इंपक्ट आपके ओपड़ डलेगा खैर मुवी के अंदर एक सीन है जो मुझे काफी मुझे काफी पसंद आया जैसे की एक एक जानवर की जान बचानी होती है डू लिटल को और एक रानी एक इनसान की जान के वह कहता है डू लिटल की मैं सिर्फ जानवर की जान बचाऊंगा अभी बाद में उस इस इंसान को देखो क्या है कि अभी फिलाल जैसे मुझे कहीं न कहीं सहीं भी लगते हैं अभी जैसे ऑस्टेलिया के अंदर दस हजार उंटों को गोली मारने के आदेश दिये गहें ताकि करो बढ़ा यहां पानी खतμα है और बाकी तो मर्फह करे लेकिन कर देखके रहें लैकिन अगर और अगर आपके देश में जादा हैं तो जानवरों को मारना शुरू कर दो ऐसा है आप अगर अकवार पढ़के देखेंगे या फिर एक ऐसी न्यूज आप सर्च करके देखेंगे गूगल के पर तो आपको मिल जाएगी कि उस ते लिए अंदर 10,000 उंटों को गोली मारने के देख दिए गए तो अगर ऐसे हालात हो रहे हैं तो भाषि मुझे ऐसे लगता है कि इनसान अगर मरना और एक जानवर मरना रहा है दो जानवर को भाष नहीं नहीं लेंगे पर इंपेक्ट प्ड़ेगा इंदर इतना कोई मोशन नहीं भरा है कि आपको जैसे जब डूलिटल की वाइफ की डैथ होती तो वो एक दुखी दिखाते तो वो दुख हम पे ना तो इतना इंपक्ट डालता है दूसरी चीज़ कॉमेडी मुझे कहीं नहीं लगी जादा कोई कॉमेडी मुझे नहीं लगी कि मैंने सुच आयर कॉमेडी होगी लेकिन कॉमेडी इसके अंदर भी नहीं थी एक्शन कुछ नहीं थे प्रेडिक्टेबल चीजें थी कि हाँ इसमें यह चीज हो रही है यह हो जाएगी और बिल्कुल इजी से टास्क थे कि कुछ लेके आना था तो वह बहुत इजी हो गया तो इतना कुछ जादा इसके अंदर मुवी के अंदर नहीं था मुवी ठीक थी मुझे यह मैसीज थोड़ा अच्छा लगा कि आज कल जैसे कि उंटों को मारके जो चीजें कर रहे हैं गलोबल वोर्मिंग को एक बहाना बना रहे हैं जिसे जानवरों को मारा जादर वैसे उ दिए चुक चीज जो हो रही है कही नहीं ऐसे बुरा लगता है कि इसना यह कि नहीं वहां लुकी जार रहे हैं लेकिन इतना इंपक्त तो नहीं डालने वाली है किसी के उपर कैर मेरी तरव से इस movie को मैं देना चाहूंगा 5 out of 10 star अगर आप लोगों ने movie देखिए तो please comment करके आप बता सकते हैं कि आपको कैसे लगी thanks for watching this video मिलते हैं next video में जैहिन